गुड मॉर्निंग फ्रेंज तो आज हम चलते हैं जैक के पास पेज नमबर टेन जैक बी निम्बल तो कैंडल स्टिक जम्प करी थी आपने ध्यान है वो ही आज फिर से करनी है चलिए देखें पोएम जैक बी निम्बल जैक बी क्विक जैक जम्प ओवर अगली भारी भी ले लेते हैं वो भी एजी है ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार अब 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 दे वर्ट सुहाई येस नोन पोएम को रिवाइज का लीजिए लाण का लीजिए और आज तो पूरा होने वाला है हमारा A to Z चलिए चलते हैं इंग्लिश चर्णिंग पेज नमबर 36 वाई लास्ट टाइम एक्स लिया था ना येस वाई देखें गैपिटल और स्मॉल वाई थोड़े थोड़े एक जैसे ही होते हैं कैपिटल में नीचे वाला जो है ये स्टेंडिंग लाइन ये स्ट्रेट होती है और स्मॉल में ऐसे और ये थोड़े से स्लैंटिंग होती है बस इतना ही डिफ्रेंस है आएए पड़ते हैं वाई फॉर याक यो यान याण याट ठीक है एक और थोड़े थोड़े तफ है ना ये एनिमल है याक राइट माउंटेन्स में होता ये थोड़ काओ के जैसा लेकिन बाल बहुत बड़े बड़े ये ये एक टॉय है यो यो और यान यान मतलब जो धागा होता है रील में ममा के पास यॉक जो एक के अंदर से निकलता है येलो पार्ट और याट एक तरह की बोट होती है सेल बोट आगे चलते हैं देखते हैं क्या है आज लास्ट लेटर हमारा सेल ये तो दोनों एक जैसे होते हैं जैसी ममा वैसा बेवी राइट जैट पर जैब्रा जैब्रा कुछ लोग उसे जीब्रा भी कहते हैं दोनों ठीक हैं जैब्र ये पैंट बहुत लगी होते हैं जीन्स में जीरो जीरो जू जू और जिग जग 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 नेक्स्स टाइम हम कराएंगे अब कहां चल रहे है मैं हम इंग्लिश ओके गैलरी इस नॉट येस स्मार्ट प्रें इंग्लिश पिर से य आ गया न प्रेस एंड कलर वाय एंड आ इस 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 5, 6, 7, 8, 9 यह तो circled है, right? Next, Z Z Z को भी देख लेते हैं This, this, this This, this, this Three steps, right? Trace and color Next is Trace path for the zebra to reach zoo This is a zebra And this is zoo तो उसको zoo में जाना, इसका path trace करो यानि फिर से एक Z बना दो Yes तो बस यह दोनों आज आप करिए और notebook में मगर कुछ अलग है Yes, G, page number 2 G2 Last time हमने जो G4 grapes से आपने करा था फिर से आपको yellow sketch पर tracing की practice करनी है नाव जी के जी के में revision है तो इसी वीडियो में ले ले लेते हैं है ना Yes चलते हैं फिर से हमारे Wild Animals Hmm, G के book Knowledge pool, page number 26 Where is the book Knowledge pool A अपको मिले तो मुझे बता दे ना जल्दी से सबसे नीचे Page number 26 Wild Animals Wild Animals Last time we covered Wild Animals उससे पहले हमने यह देखे थे Farm Animals जो हम लोग अपने पास रखना चाहते हैं विकोज हमने इनसे कुछ नहीं कुछ मिलता है लेकिन Wild Animals तो जंगल में रहते हैं हैं ना So, इनको रिवाइस करें इंग बार We have monkey Deer Zebra Zebra Lion Fox Giraffe Giraffe पानी पी रहा है Tiger Bear Elephant तो यह आपके पास चोड़ ट्वाइज होते हैं ना कही बार बच्चों के पास उनके पास भी छोटे छोटे चोटे रबर के Wild Animals होते हैं तो आपकों में शो करने हैं Wild भी कर सकते हैं और Domestic वाले भी कर सकते हैं लेकिन उनका नाम बताना हैं फिर ओके At least 5 Yes चलिए आज के लिए केवल इतना ही है Okay Bye Bye